बच्चे ने दी माबाप को एक सीख, किसी गाम में एक बुधा व्यक्ति अपने बेटे और बहु के साथ रहता था, परिवार सुखी संपन था, किसी तरह की कोई परिशानी नहीं थी, बुड़ा बाप जो किसी समय अच्छा खासा नौजवान था, आज बुड़ापे से हार गया था, चलते समय लटखडाता था, लाठी की जरुरत पढ़ने लगी, चहरा जुरियों से भर चुका था, बस अपना जीवन किसी तरह व्यतीत कर रहा था, घर में एक चीज अच्छी थी कि शाम को खाना खाते समय पूरा प्रिवार एक साथ टेबल पर बैठ कर खाना खा खाने बैठ गया और साथ में बहु और उसका एक बेटा भी खाने लेगे, बुड़े हाथ जैसे ही थाली उठाने को हुए थाली हाथ से छिटक गई थोड़ी दाल टेबल पे गिर गई, बहु बेटे ने ग्रिना द्रश्टी से पिता की उर देखा और फिर से अपना खाने म लग गए, बुड़े पिता ने जैसे ही अपने हिलते हाथों से खाना खाना शिरू किया तो खाना कभी कबडों पे गिरता कभी जमीन पर, बहु ने चित्ते हुए कहा, हे राम कितनी गंदी तरह से खाते हैं, मन करता हैं, इनकी थाली किसी अलग कौने में लगवा देते हैं बेटे ने भी ऐसे सिरहिलाया जैसे पतनी की बात से सहमत हो, उनका बेटा ये सब मासुमियत से देख रहा था, अगले दिन पिता की थाली उस, टेबल से हटा कर एक कोने में लगवा दी गई, पिता की डगबाती आँखे सब कुछ देखते हुए भी कुछ बोल नहीं पा र खाना कभी इधर गिरता कभी उधर, छोटा बच्चा अपना खाना छोड़कर लगातार अपने दादा की तरफ देख रहा था, मा ने पूछा क्या हुआ बेटे तुम दादाजी की तरफ क्या देख रहे हो और खाना क्यों नहीं खा रहे, बच्चा बड़ी मासुमियत से ब इसी तरह कोने में खाना खिलाया करूँगा, बच्चे के मुह से ऐसा सुनते ही बेटे और बहु दोनों काप उठे शायद बच्चे की बात उनके मन में बैठ गई थी, क्योंकि बच्चा ने मासुमियत के साथ एक बहुत बड़ा सबक दोनों लोगों को दिया था, बेटे पिता को उठाया और वापस टेबल पे खाने के लिए बिठाया और बहु भी भाग कर पानी का गिलास लेकर आई की पिताजी को कोई तकलीफ ना हो, शिक्षप, माबाप इस दुनिया की सबसे बड़ी पूर्जी हैं, आप समाज में कितनी भी इजज़त कमाले या कितना भी द्धन एकठा कर लें, लेकिन माबाप से बड़ा द्धन इस दुनिया में कोई नहीं है, दोस्तों अगर आप हमारी चैनल पे पहिंग बार विजिट किये हो, तो चैनल सब्सक्राइब करने के सबसब ओल पे किलिक करके बेल आइकोन को किलिक करके ओल पे किलिक कर झाल झाल झाल